प्यारे दोस्तों नमस्कार, मैं doctor V K Bagla Ayurshakti Ayurved clinic में आपका स्वागत करता हूँ। आज हम बात करेंगे अगर आपके अंडकोश फूल गए हैं तो आपको क्या-क्या दिक्कत हो सकती है। अंडकोश के फूलने के कई कारण हो सकते हैं। अगर आपके अंडकोश में पानी भर गया है और अंडकोश फूल गया है तो आपको Hydrocele हो सकता है। Hydrocele होने के क्या-क्या कारण हो सकते हैं इस बारे में आपको आज विस्तार से बताऊंगा। हमारे अंडकोश के चारों तरफ एक झिल्ली होती है जिसमें पानी भरा होता है और वो झिल्ली हमारे अंडकोश को प्रोटेक्ट करती है, उसकी रक्षा करती है ताकि चोट लगने या झटका लगने से वो ख़राब ना हो। पर कई बार चोट लगने या झटका लगने से वो अंडकोश का वाल्व ख़राब हो जाता है, जिससे हमारे अंडकोश का ड्रेनेज सिस्टम यानी कि जो पानी आता जाता है वो ड्रेनेज सिस्टम ख़राब हो जाता है। वो ड्रेनेज सिस्टम ख़राब होने के बाद उसे पानी भरना शुरू हो जाता है। जैसे जैसे उसे पानी भरेगा वो फूलता चला जाता है। कई बार एक साइड, कई बार दोनों साइड, कई बार 50 ग्राम, 100 ग्राम, 200 ग्राम, 300 ग्राम पानी तक उसमें आ जाता है तो वो अंडकोश लटक जाता है और वो फूल जाता है। अगर वो दोनों साइड हुआ तो काफ़ी भारी हो जाएगा, उसमें धीरे धीरे दर्द शुरू हो जाएगा। तो ये अगर आपको इस तरह की कोई समस्या या Hydrocele हो गया है तो आपको सावधान रहने की ज़रूरत है। और जैसे ही अगर आपको Hydrocele होता है तो आप सबसे पहले लंगोट पहनना शुरू कर दें। इसके अलावा अंडकोश में कई बार नीली नीली नसें नज़र आने लग जाती है, उसे दर्द और इन्फेक्शंस की प्रॉब्लम हो जाती है, तो वो वैरीकोसेल हो सकता है। वैरीकोसेल कई तरह का होता है। शुरुआत में माइल्ड फर्स्ट ग्रेड तक हमें पता ही नहीं लगता कि हमें वैरीकोसेल है। धीरे धीरे जब ये ग्रेड बढ़ती है तो हमें महसूस होता है कि हमारी नसें नीली नीली नज़र आने लग गई हैं और हमें वैरीकोसेल हो सकता है। तीसरी समस्या है, कई बार अंडकोश में मटर जैसे दाने बन जाते हैं और ये मटर जैसे दाने कई बार दर्द करते हैं, कई बार नहीं करते और छूने से हमको महसूस होते हैं, तो ये Epididymal Cyst हो सकता है। अगर आपको इस तरह की कोई समस्या है तो सबसे पहले आप अपने नज़दीकी डायग्नोस्टिक सेंटर पर जाएं और scrotum अल्ट्रासाउंड कराएं। Scrotum अल्ट्रासाउंड कराने के बाद आप अपनी रिपोर्ट मेरे नीचे दिए गए नंबर पर Whatsapp कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। आपकी रिपोर्ट देखने के बाद मैं आपको बता पाऊँगा कि आपको क्या समस्या हुई है और उसका क्या इलाज है।
तो कई लोग क्या करते हैं, hydrocele होने के बाद डॉक्टर्स के पास जाकर इंजेक्शन से पानी निकलवा देते हैं, लेकिन ये कोई समस्या का हल नहीं है। इससे infection होने का खतरा रहता है और अगर ये infection हो जाए तो आपकी टेस्टिस डैमेज हो सकती है। तो इसलिए आप इस चीज़ का ध्यान रखें, आपको इंजेक्शन से पानी नहीं निकलवाना है। अगर आप इंजेक्शन से पानी निकलवाने की गलती कर रहे हैं तो ये बहुत बड़ी गलती है, इसके नुकसान आपको भुगतने पड़ सकते हैं। कुछ लोग जब हॉस्पिटल्स में जाते हैं तो वहाँ डॉक्टर उनको ऑपरेशन करवाने की सलाह देते हैं। ऑपरेशन में क्या होता है कि जो आपकी झिल्ली है जिसमें पानी भरा रहता है उसको काट के उल्टा करके सिल देते हैं। उससे हमारा अंडकोश अनप्रोटेक्टिव हो जाता है और उसकी सुरक्षा ख़त्म हो जाती है। इसलिए अगर आप ऑपरेशन करवाने की सोच रहे हैं तो एक बार हमारे आयुर्वेदिक स्पेशलिस्ट से कंसल्ट कर लें, अपनी रिपोर्ट भेजें और आपकी रिपोर्ट देखने के बाद आपको सही इलाज के बारे में जानकारी दी जा सकेगी। अगर आपको कोई ऐसी समस्या है तो आप अपनी अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट मेरे नीचे दिए गए नंबर पर शेयर करें। अगर आपको या आपके किसी रिश्तेदार को या किसी दोस्त को इस तरह की कोई समस्या है तो आप ये वीडियो उनके साथ शेयर करें और वो अपनी रिपोर्ट भर भेजकर मेरे से निःशुल्क परामर्श कर सकते हैं। परामर्श करने की कोई फ़ीस आपसे नहीं ली जाएगी और सही निदान, सही तरीका, सही इलाज आपको बताया जाएगा। जय हिंद, जय भारत, जय आयुर्वेद।